हेलो दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोग ने जैसे होम टैब को फुली डिटेल्स में समझा था एंड उसके कंडीशनल Formatting को भी हम लोग डिटेल्स में समझा था। वीडियो में हम लोग देखे कि इंसर्ट के अंदर Tables, इंसुलेशन, Charts, लिंक्स, ये सारे ग्रुप्स के अंदर जो भी हम लोग को ऑप्शंस दिखता है, इस ऑप्शंस का यूज कैसे करना है जिससे हमारा Excel का जो सीट है वो काफ़ी अट्रैक्टिव और प्रोफेशनल नजर आए। ठीक है, तो आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग आते हैं तो हम लोग को नज़र आता है Tables. तो Tables में सबसे पहले हम लोग को पिवट टेबल नज़र आता है। ठीक है, पिवट टेबल या पिवट चार्ट। तो पिवट टेबल क्या होता है और पिवट चार्ट क्या होता है, इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनेगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, तो इसको हम लोग अभी स्किप करते हैं एंड अभी हम लोग नॉर्मल बात करते हैं Tables. तो Tables का क्या मतलब हुआ, जैसे कि इस पर आपको कोई टेबल इंसर्ट कराना है तो वो टेबल लाने के लिए ये कर रहा है। जैसे देखिए ये रेंज है, कितना रेंज तक का टेबल आपको चाहिए, तो ये देखिए जैसे हम लोग नॉर्मल ऐसे सेलेक्ट कर लेते हैं एंड इंसर्ट में जाके इसके बाद इसको टेबल कर देंगे एंड ओके कर देंगे। ये देखिए ये जो टेबल है ऑटोमेटिक ये टेबल बन के आ जाएगा। आप यहाँ से इस पर टेबल पे क्लिक करके डिजाइन, जब इसी टैब डिजाइन टैब ऑन होगा, डिजाइन टैब के बाद आप इसको जो भी डिजाइन लेना है, ये हम लोग होम वाले वर्ड में भी देखे थे, तो यहाँ से आप इसको टेबल का डिजाइन कर सकते हैं। ठीक है, conditional pivot table and pivot table और टेबल में दोनों में बहुत ही फर्क है। तो पिवट टेबल को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में स्पेशली देखेंगे। ठीक है, तो अब हम लोग जैसे टेबल से यहाँ देखिए कि नॉर्मल एक टेबल लाने के लिए यूज करते हैं, इस सबको आप क्या है कि एडिट कर सकते हैं। ठीक है, आप एडिट भी कर सकते हैं, इसको अरेंज भी कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए इसमें अगर सीरियल वाइज में लिख दिए हैं कुछ आप, तो उसको अगर आपको असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में जो भी चाहिए आप उसके हिसाब से यहाँ से इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप इसको ऑर्डर वाइज या डिसऑर्डर वाइज इसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये है। अब आया जैसे कि पिक्चर का मतलब क्या हुआ कि वर्किंग पेज या वर्किंग शीट के ऊपर हम लोग को क्या लाना है, पिक्चर लाना है। तो जो भी आपका पिक्चर जहाँ भी लोकेशन पे हो आप उसका लोकेशन यहाँ से टैग करके आप फोटो को यहाँ पे ला के डाल सकते हैं। तो हम लोग को फिलहाल फोटो नहीं है इसलिए नहीं ला रहे हैं। तो आपको जैसे भी जहाँ भी फोटो होगा इसको लाना होगा उसको आप एडजस्ट करा के ले जा सकते हैं। एंड उसके बाद है क्लिपबोर्ड। क्लिपबोर्ड का मतलब क्या है कि ऑटोमेटिक जो आपके Excel में कुछ बना हुआ रहता है, ठीक है, जैसे यहाँ हम लोग सर्च कर लेते हैं कंप्यूटर, ठीक है, तो ये ऑलरेडी जो कंप्यूटर में पहले से बना हुआ रहता है उसी को वो सर्च करके देता है। जैसे कि अभी देखिए एक सेकेंड, ये कंप्यूटर आ रहा है ना, तो ये करके आ रहा है। तो जैसे ही इस पर ओके करेंगे ये क्या हो जाएगा कि हम लोग को यहाँ बन के चला आएगा।
ये देख सकते हैं कि कंप्यूटर का कुछ फोटो जो है कुछ इस तरह से यहाँ पे आ गया। आप इसको जहाँ भी ले जाना चाहे आप इसको अपने हिसाब से एडजस्ट करा सकते हैं, जैसे जस्ट लाइक हम लोग को पेज की जैसे। एंड इसमें भी क्या है कि इसको भी आप फॉर्मेट कर सकते हैं, जिस भी फॉर्मेट में आपको रखना है इस हिसाब से आप इसको फॉर्मेट कर सकते हैं। तो इंसुलेशन का मतलब सेम वही है कि कहीं भी से हम लोग को पहले से जो कंप्यूटर है, इंसुलेशन का मतलब क्या हुआ है, जो पहले से हम लोग को इसमें बना हुआ रहता है उसको लाने के लिए है। एंड शेप्स को आपका पता ही है कि शेप मतलब इसमें कोई आकार का आपको कोई शेप चाहिए तो आप यहाँ पे शेप ले सकते हैं, तो इस शेप के लिए। एंड उसके बाद हम लोग बात करते हैं क्या कि स्मार्ट आर्ट। अब स्मार्ट आर्ट जरूरी है, क्यों? स्मार्ट आर्ट का यूज करके आप अपने Excel को स्मार्टली प्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, अगर मान लीजिए आपको तीन चीज़ को बीच में रिलेशन दिखाना है या कोई ऐसा चीज़ दिखाना है, जैसे इस टाइप का कोई ग्राफ आपको दिखाना है, ये देखिए जैसे ही ये जो है इस टाइप का कोई ग्राफ दिखाना है, जैसे यहाँ पे लिख देना राम, राम का दो बेटा, फिर दशरथ, ऐसे करके आपको एक मान लीजिए सपोज करिए कि ये आप इस तरह का ग्राफ आप दिखाना है, इसको यहाँ से आप डिजाइन भी कर सकते हैं, जिस जैसा भी आपको डिजाइन रखना है आप यहाँ से इसको इस पर क्लिक करने के बाद एक आपको डिजाइन टैब खुलेगा। डिजाइन टैब में इतना सारा डिजाइन है, आप इसको कर सकते हैं। इसका कलर भी जो भी है आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं, जिससे क्या है कि आप जो भी बनाएंगे ना उसका लुक जो है काफ़ी अट्रैक्टिव नज़र आएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग स्मार्ट आर्ट का यूज करते हैं। एंड अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं Charts में। जैसे ये तो हम लोग को प्रेजेंटिंग था, स्मार्ट आर्ट है, तो सेम इसमें भी चार्ट में बहुत तरह का चार्ट है, जैसे कॉलम्स का है, लाइन है, पाइप है, बार है, एरिया है एंड स्कटर है, ना अदर Charts है। तो अदर Charts में इस टाइप का है जो इस सब के कैटेगरी में नहीं आता है, उसको अलग से प्रेजेंट किया है, ठीक है। तो जैसे कि एरिया आपको दिखाना है कितना से कितना तक है, टू डी में दिखाना है या थ्री डी में दिखाना है, जिस भी जैसे भी आपको प्रेजेंट करना है वो उस तरह से इसमें हो जाएगा। ये अभी थोड़ा सा एरर के कारण ऐसे नहीं आ रहा है, लो हम लोग दूसरा ले लेते हैं जिससे आपको समझ में आ जाए। जैसे कि मान लीजिए हम लोग लाइन वाला लेते हैं तो लाइन वाला में भी हम लोग को सेम वैसे ही दिखेगा। Charts का यूज करने के लिए सबसे पहले आपको क्या है कि कुछ डाटा देना होगा। तो कुछ डाटा जब तक आप नहीं देंगे तब तक वो चार्ट जो है एक्टिवेट नहीं रह-, रहेगा। जैसे हम लोग इसमें कुछ डाटा दे देते हैं एंड इसके बाद इसको क्या करते हैं, इस एरिया को सिलेक्ट करके हम लोग क्या करेंगे, जैसे ही इस एरिया को सिलेक्ट करेंगे उसके बाद हम लोग इंसर्ट में जाएंगे एंड जो भी आपको चार्ट लेना है उस चार्ट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक ऑलरेडी बना हुआ ग्राफ आ जाएगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे ए है तो ए आ रहा है ना, बी सी ऐसे करके आ रहा है। जैसे ए में ए, क्या है, सी में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम है तो सी में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम है। इसको आप चेंज भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से फॉर्मेट भी कर सकते हैं। आपको मान लीजिए ये डिज़ाइन नहीं चाहिए, आपको दूसरा टाइप का डिज़ाइन चाहिए तो आप यहाँ से कोई दूसरा टाइप का डिज़ाइन भी ले सकते हैं जिसमें ऐसे करके वो दिखाएगा। ऑटोमेटिक है, आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको एरिया को सिलेक्ट करके लाना है और ये ऑटोमेटिक डिज़ाइन करके दे देगा। तो इस तरह से हम लोग किसका यूज करते हैं, Charts का। आप आपको अदर भी लेना है तो आप यहाँ से अदर भी चूज कर सकते हैं। तो ये इस टाइप का है नहीं, मतलब ये है कि एक से अधिक वैल्यू जो होता है उसके लिए है।
ये जो है हम लोग को सिंगल वैल्यू के लिए भी नहीं है। एंड उसके बाद इस तरह से हम लोग क्या करते हैं कि Charts का यूज करके अपने वर्किंग पेज पे ऐसे डिनोट कर सकते हैं, जिससे क्या है कि हम लोग का जो चार्ट है वो देखने में अट्रैक्टिव नजर आएगा, ठीक है। एंड अब इसके बाद बात करते हैं हाइपरलिंक्स। तो हाइपरलिंक्स तो आप लोगों को पता ही है, जैसे कि हम लोग को इसमें कोई वेबसाइट का पेज देना है या मान लीजिए ईमेल एड्रेस या कोई डॉक्यूमेंट को यहाँ पे पिन कराना है, तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे पिन कर सकते हैं। ये हाइपरलिंक डालने के लिए करते हैं। एंड इसके बाद टेक्स्ट बॉक्स है, जैसे ही टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो क्या है, एक अक्षर बॉक्स आपके सामने खुलेगा, इसमें आप कुछ भी लिख सकते हैं एंड इसको कहीं भी ले जाके आप एडजस्ट अपने मन मुताबिक इसको एडजस्ट करा सकते हैं। एंड उसके बाद हम लोग को क्या आता है, हेडर फुटर। तो हेडर फुटर जैसे कि हम लोग वर्ड में जैसे पढ़े थे सेम वैसे ही हेडर फुटर का भी काम है कि हेडिंग डालने के लिए करता है। एंड वर्ड आर्ट का भी सेम वर्क है कि इससे क्या है कि कोई बना हुआ एकदम टाइटल आपका बना हुआ चला आएगा। जैसे हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं Sharda Computer, ठीक है। तो ये देखिए ये ऑलरेडी हेडिंग बना हुआ आ रहा है। इसको आप जहाँ भी जैसे भी अपने पेज के हिसाब से आप एडजस्ट करना चाहे इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो हेडिंग डालने के लिए इसका यूज करते हैं हम लोग एंड आप जैसे भी इसका यूज करें आप अपने हिसाब से देख लेंगे। वर्ड आर्ट सिग्नेचर लाइन का क्या मतलब हुआ, जैसे कि आप जैसे देखिए ये जो अगर आप सीट बनेगा, ये जो ओवरऑल आप एक अच्छा सा सीट बनाएंगे तो इसमें एक सिग्नेचर का लाइन दीजिएगा ना। मान लीजिए आपका बॉस है या कोई भी है, उसको दिखाने के लिए तो दीजिएगा, वो अपना फाइनल डिसीजन इस पर सिग्नेचर से ही देंगे। तो आप उस सिग्नेचर का लाइन कहीं भी आप इंसर्ट करा सकते हैं, या समझ लीजिए कि एक तरह से आप वहाँ से सिग्नेचर उनका इंसर्ट करा सकते हैं इस पर। तो इस तरह से आप वहाँ पे सिग्नेचर लाइन दे सकते हैं। एंड उसके बाद हम लोग ऑब्जेक्ट्स है, तो ऑब्जेक्ट बोलने का मतलब क्या हुआ, जैसे आप यहाँ पे भी है Excel पे है, अगर आपको कोई अदर पैकेज से चाहिए, जैसे एडोब फोटोशॉप में जाना है या मान लीजिए चार्ट में जाना है या एम एस वर्ड में जाना है, या आपको कोई भी ऐसे अदर पैकेज में जाके वहाँ पे काम करना है एंड उसके बाद वहाँ से वहाँ के बना हुआ डॉक्यूमेंट इस पे चाहिए, तो आप यहाँ से नॉर्मल क्लिक करके उस पे जाके वहाँ पे आप काम कर सकते हैं और वहाँ काम करने के बाद आप नॉर्मल इस पे चले आ सकते हैं। तो वहाँ का जो भी काम होगा आपके ये इस पेज पे शो होने लगेगा, ठीक है। तो इस तरह से इसका यूज करते हैं। करते हैं हम लोग सिंबल्स। तो सिंबल्स का मतलब क्या है, जैसे कि यहाँ कोई भी आपको चिन्ह देना है, जैसे यहाँ पे बहुत सारा चिन्ह है जो आपको करेंसी से रिलेटेड या जो भी आपको जैसा भी चिन्ह चाहिए उस हिसाब से यहाँ पे स्पेशली चिन्ह को आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग को कोई भी चिन्ह आपको चाहिए, जैसे ये चिन्ह चाहिए तो आपको नॉर्मल जहाँ भी आप सेल है, जैसे आपको जहाँ भी चाहिए उसमें आप इसको कर सकते हैं। जैसे इसमें हमको कोई सिंबल चाहिए तो इस पर क्लिक करना है एंड इसके बाद यहाँ से जैसे।